Hello everyone, welcome to fine art study. तो आज इस video mai hum L T uttarakhand L T art L T grade का जो क्वेश्चन पेपर है वो solve karenge. तो चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का वीडियो। ये किसी भी एग्ज़ाम से पहले आपको उससे रिलेटेड जो भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर हैं, जितने ज़्यादा आपको मिले आपको कहीं से भी, तो आप उनको ज़रूर solve कीजिएगा किसी भी एग्ज़ाम के लिए, क्योंकि क्वेश्चन मोस्टली रिपीट होते हैं। तो क्वेश्चन जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर हैं उनको ज़रूर solve करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं हमारे आज के वीडियो का पहला क्वेश्चन। तो पहला क्वेश्चन है हमारा, कला के मूल तत्व कितने हैं? ऑप्शंस हैं पाँच, छः, तीन या सात। देखिए जब भी थ्योरी स्टार्ट करते हैं आर्ट की तो उसके कला के मूल तत्व, सिद्धांत, ये सब सबसे पहले पढ़ाए जाते हैं। तो ये बहुत बेसिक सी चीज़ है। तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन बी छः, बी इसका राइट आंसर है। तो इसकी तत्व की अगर हम बात करें तो ये छः होते हैं, वर्ण, तान, पोत, अंतराल, रेखा और आकृति। ठीक है, देखते हैं सेकंड क्वेश्चन। रंगोली नामक लोक कला भारत के किस राज्य से संबंधित है? रंग जो लोक कलाएं हैं तो लोक कला से संबंधित जो भी क्वेश्चन है वो किसी भी एग्जाम में, चाहे सब्जेक्ट से रिलेटेड हो या फिर फर्स्ट क्वेश्चन हो, फर्स्ट पेपर जो है उसमें हो, तो सब में लोक कला से क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा महाराष्ट्र, ऑप्शन सी। सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसे रंगोली को जो है वो अल्पना भी कहते हैं। मोहनजोदड़ो और हड़प्पा में भी मांडी हुई अल्पना के चित्र मिलते हैं। क्वेश्चन देखते हैं थ्री, अजंता की गुफाओं में मरणासन राजकुमारी का विश्व प्रसिद्ध चित्र किस गुफा में मिलता है? ये अजंता का सबसे फेमस चित्र है और ये सोलहवीं गुफा में मिलता है। यहाँ ऑप्शन कट गया है तो इसका आप लिख लीजिएगा, सोलहवीं गुफा में मिलता है। ठीक है, और इस गुफा में सॉरी इस चित्र में जो है वो करुणा के भाव दिखाए गए हैं। और इस चित्र के बारे में इस चित्र के बारे में जो ग्रिफिथ महोदय थे उन्होंने कहा है कि फ्लोरेंस का जो चित्रकार है वो इसमें इससे अच्छा रेखांकन कर सकता था और वेनिस का जो कलाकार है वो इससे भी अच्छे इसमें कलर फिल कर सकता था, लेकिन दोनों में से कोई भी इसमें इतने सुंदर भाव नहीं प्रदर्शन कर सकता था। तो ये बहुत ही फेमस कथन है इस चित्र के बारे में। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा अब सोलह सोलहवीं गुफा में। उसके बाद नेक्स्ट है स्वर्णिम विभाजन नियम है। तो जो स्वर्णिम विभाजन नियम है वो अनुपात का है, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो अगर पूछा जाए कि जो स्वर्णिम विभाजन नियम है उसका जो सिद्धांत है वो किसने प्रतिपादित किया था, किसने दिया था, तो ये यूक्लिड ने दिया था। ठीक है, और अगर स्वर्णिम पद्धति का सिद्धांत पूछा जाए तो वो ग्रीक वासियों ने सबसे पहले प्रतिपादित किया था। उसके बाद नेक्स्ट देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव है, सम्रांगण सूत्राधार कौन सी सदी का ग्रंथ है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, ग्यारहवीं सदी का। ये ग्यारहवीं सदी का जो है वो ग्रंथ है और इसके जो लेखक हैं वो राजा भोज हैं। उसके बाद नेक्स्ट है नंबर सिक्स, सर्वप्रथम सौंदर्य शास्त्र की एक स्वतंत्र स्वतंत्र शास्त्र के रूप में विवेचना किसने प्रस्तुत की थी? सौंदर्य शास्त्र, देखिए जो सौंदर्य शास्त्र है उसकी जो अगर सबसे पहले शास्त्र के रूप में विवेचना बात करें तो ये सबसे पहले बॉमगार्टन ने पेश की थी, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। सौंदर्य शास्त्र जो कि एस्थेटिक जो शब्द है वो सबसे पहले उसका प्रयोग भी जो जर्मन दार्शनिक थे बामगार्टन उन्होंने किया था। और भारतीय सौंदर्य शास्त्र में अगर पूछा जाए, ये तो बाहर जो सबसे पहले पूछा जाए अगर पूरे विश्व में तो वो सबसे पहले बामगार्टन ने किया था। और लेकिन अगर भारतीय सौंदर्य शास्त्र की बात की जाए तो भारतीय सौंदर्य शास्त्र के प्रथम दार्शनिक भरत मुनि थे। और उसके अलावा पूछा जाए कौन कौन थे तो उनके अन्य भी हैं अभिनव गुप्त और भट्टनायक। उसके बाद नेक्स्ट है सेवन नंबर कि धरातल पर मोम व रंग लगाकर चित कोलाज क्या है? तो कोलाज क्या है? तो इसका राइट ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, धरातल पर विभिन्न वस्तुओं को चिपकाकर इसका चित्र रचना करना। तो इसका सी राइट आंसर है। सॉरी, तो देखिए जो त्रिआयामी चित्रण में होता है, जो ऑप्शन सॉरी क्वेश्चन एट है, त्रिआयामी चित्रण होता है। तो जो थ्री डी जो ड्राइंग करते हैं उसमें क्या होती है, तो उसमें लंबाई, चौड़ाई और गहराई, ये ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन, किस शैली में भगवान बुद्ध को केश तथा मूछों से युक्त बनाया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, गांधार शैली। ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, प्लेटो के गुरु कौन थे? तो अरस्तु, सुकरात, दोनों या दोनों में से कोई नहीं। तो अगर प्लेटो प्लेटो के गुरु की बात करें तो वो थे सुकरात। तो इसमें ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, और अगर अरस्तु के अरस्तु के गुरु की बात करें, सुकरात के गुरु, प्लेटो के गुरु तो थे सुकरात, और अरस्तु के अगर हम गुरु की बात करें वो थे प्लेटो। ठीक है, ये एक यूनानी दार्शनिक थे, जो प्लेटो हैं वो यूनानी दार्शनिक थे।
उसके बाद नेक्स्ट है हमारा इलेवन, किसी त्रिभुज के अंतः कोणों का योग होता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, दो समकोण। तो जो दो समकोण है वो त्रिभुज के अंतःकोणों का योग होता है। उसके बाद नेक्स्ट है प्रागैतिहासिक चित्रों का क्षेत्र मिर्जापुर किस देश में, सॉरी किस प्रदेश में है? तो ये है यूपी में। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन सी। ये कैमूर की पहाड़ियों पर गुफा चित्र हैं। जो मिर्जापुर क्षेत्र है वो उत्तर प्रदेश में कैमूर की पहाड़ियों पर है। यहाँ पर जो सर्वाधिक चित्र हैं वो आखेट के मिलते हैं। ये क्वेश्चन कई बार पूछा जाता है। तो ये प्रागैतिहासिक चित्र है, चित्रों की, चित्रों का क्षेत्र है, कैमूर की पहाड़ियों पर है और सर्वाधिक चित्र यहाँ पर आखेट के मिलते हैं। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह है, क्षैतिज, जो क्षैतिज रेखाएं हैं वो किस प्रकार का प्रभाव या भाव उत्पन्न करती हैं? तो ये इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, ये शांत जो भाव है वो भाव प्रदर्शित करती हैं। इसके अलावा जैसे देखिए विश्राम, शांति, निष्क्रियता, इन सब की जो भावना है ये क्षैतिज रेखाएं प्रदर्शित करती हैं। उसके बाद नेक्स्ट है भारतीय शिल्प षडंग पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा अवनींद्रनाथ टैगोर, ऑप्शन सी। सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। भारतीय चित्र षडंग की अगर बात करें तो उसका जो सूत्राधार है वो पंडित यशोधर थे। नेक्स्ट है चट्टानों को काटकर मंदिर बनाने बनवाने की कला का जो प्रचलन है वो किस पल्लव शासक ने किया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा महेंद्र वर्मन, ऑप्शन बी। ठीक है, जो महेंद्र वर्मन है उन्होंने ही जो पत्थर काट, चट्टानों को काटकर मंदिर बनवाने की जो कला है उसका प्रच, उसका सर्वप्रथम कला का प्रचार जो है वो किया था। इसके प्रथम जो पल्लव वंश है उसके प्रथम शासक थे सिंहवर्मन। सिंहवर्मन के पुत्र थे सिंह विष्णु और पल्लव, अगर पल्लव वंश है उसके वास्तविक संस्थापक जो है वो सिंह विष्णु माने जाते हैं। कांची के पल्लव शासकों के विषय में प्रारंभिक जानकारी जानकारी जो है वो प्रयाग प्रशस्ति व ह्वेनसांग के यात्रा वर्णन से मिलती है। तो ये जो एक्स्ट्रा पॉइंट है ये आप ज़रूर ध्यान रखिएगा। इसके अंदर से भी ये एक तरह से अपने आप में वन लाइनर क्वेश्चंस है, इनसे भी क्वेश्चन कोई ना कोई बन जाता है कि जैसे कि पल्लव शासक है वो कहाँ के थे, तो ये कांची के थे। ठीक है, इसका संस्थापक वो सिंह विष्णु को माना जाता है, वास्तविक संस्थापक। और इनकी जो जानकारी है पल्लव शासकों की वो प्रयाग प्रशस्ति और उसके साथ ही हेनस्वांग के जो यात्रा वर्णन है उससे मिलती है।
नेक्स्ट देखिए, सोलह क्वेश्चन है, तटस्थ रंग कौन सा है? नारंगी, लाल, हरा या काला? जो तटस्थ रंग है वो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। तो ये तीन होते हैं, सफ़ेद, काला और जो ग्रे कलर होता है, ठीक है, सफ़ेद, काला और ग्रे, तो ये तीनों ही तटस्थ रंग हैं। उसके बाद नेक्स्ट है, प्रसिद्ध मूर्ति शिल्प त्रिमूर्ति कहाँ स्थित है? तो जो त्रिमूर्ति है वो एलिफेंटा में स्थित है, ऑप्शन डी। तो ये महाराष्ट्र में, एलिफेंटा की जो गुफाएं हैं ये महाराष्ट्र में है और इसका जो प्राचीन नाम है वो धारा नगरी है और ये समुद्र से घिरी हुई है। उसके बाद नेक्स्ट है, फड़ संबंधित है। तो फड़ जो है वो राजस्थानी लोक कला से संबंधित है, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। फड़ राजस्थानी लोक कला से संबंधित है और ये राजस्थान में भी स्पेशली ये भीलवाड़ा की लोक कला है। तो भीलवाड़ा में जो है कपड़ों पर लोक देवता जो देवनारायण और पाबूजी हैं उनके जीवन पर जीवन पर उनकी शौर्य गाथाओं पर आधारित जो चित्र बनाए जाते हैं वो उन्हें फड़ कहते हैं और इसके जरिए जो है वो कथाएँ सुनाई जाती हैं। ठीक है, तो ये जो उन जो कपड़ा होता है उसके ऊपर उनके से उनके जीवन से संबंधित जितनी भी शौर्य गाथाएँ होती हैं, उनके जीवन से संबंधित जो भी महत्वपूर्ण बातें होती हैं वो लिखी जाती हैं चित्र के माध्यम से और आगे वो कथा इस मतलब ऐसे सुनाते हैं जैसे कि कोई जैसे सॉन्ग वगैरह होता है इस टाइप से वो चलती रह, पीछे वो चित्र चलते रहते हैं स्लाइड में और आगे वो उसको गाते मतलब जो भी है वो उसको सुनाते रहते हैं। उसके बाद नेक्स्ट है, इम्पेस्टो क्या है? तो जो इम्पेस्टो है वो ये ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, धरातल पर सघन अपारदर्शी रंगों को लगाना। उसके बाद नेक्स्ट है, अल्टामीरा गुफाएं हैं। जो अल्टामीरा गुफाएं हैं वो कहाँ पर हैं? तो ये स्पेन में है, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और इनकी जो खोज है वो 1879 में की थी, मारिया सांतू ओला नाम की एक लड़की थी, उन्होंने इसकी खोज की थी। उसके बाद नेक्स्ट है, लोक कला में पशु पक्षियों का चित्रण घोतक है। तो जो अगर लोक कला में जो पशु पक्षियों का चित्रण किया जाता है वो क्या दर्शाता है? तो पक्षियों के प्रति प्रेम की भावना, मंगल कामना, उल्लास और कोमलता या सभी। तो ये पशु पक्षियों का जो चित्रण है वो इनमें से ये सभी चीज़ें दर्शाता है। तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट है, पटना किस केंद्र के रूप में प्रसिद्ध रहा है? तो जो पटना है वो कंपनी शैली, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, सॉरी ऑप्शन बी। तो ये कंपनी शैली के रूप में जो है वो प्रसिद्ध है। उसके बाद नेक्स्ट है, मुगल शैली का स्वर्ण काल था। ये क्वेश्चन बहुत रिपीट होता है। मुगल शैली से संबंधित मुगल स्थापत्य कला का, जो मुगल स्थापत्य कला या वास्तुकला का स्वर्ण काल, मुगल कला का स्वर्ण काल, मुगल शैली का स्वर्ण काल, तो ये क्वेश्चन बहुत रिपीट होते हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जहांगीर, ऑप्शन ए। ठीक है, ये मुगल शैली का स्वर्णकाल माना जाता है। और मुगल वास्तुकला का स्वर्णकाल शाहजहां का जो काल है वो मुगल वास्तुकला का स्वर्णकाल था। उसके बाद नेक्स्ट देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है, मोरप्रिया नामक जो चित्र वो किस चित्रकार ने बनाया है था? तो जो मोरप्रिया चित्रकार है, चित्र है वो मोलाराम ने बनाया था। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। मोलाराम जो है वो पहाड़ी चित्रकार थे, पहाड़ी में गढ़वाल शैली के जो चित्रकार हैं वो थे, उन्होंने ये प्रसिद्ध चित्र बनाया था। और इन्होंने जो है वो गढ़ राजवंश का इतिहास जो ग्रंथ है वो लिखा था। इनका जो जन्म है वो 1740 में हुआ था। उसके बाद नेक्स्ट है, मैडोना का चित्र पकड़े हुए जहांगीर का चित्र किस चित्रकार ने बनाया था? ये अबुल हसन ने बनाया था। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, कला अनुकरण है यह किसने कहा था? तो कला अनुकरण है यह अरस्तु ने कहा था। आ, हमारे चैनल पर एक वीडियो है जिसमें कि जितनी भी कला से संबंधित परिभाषाएं हैं वो सभी बताई गई हैं उसमें, तो अगर आपने अभी तक वो वीडियो नहीं देखा है तो आप उसे जाकर देख सकते हैं। उसमें कला से संबंधित जितनी भी परिभाषाएं जिसने किसी ने भी दी हैं अलग-अलग, तो वो सभी उस वीडियो में है, आपको मिल जाएंगी, तो वहाँ से आप उन्हें पढ़ सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजकुमार अनिरुद्ध का चित्र महाभारत के अनुसार किसने बनाया था? तो जो चित्र है वो चित्रलेखा ने बनवाया था। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, तो नेक्स्ट हमारा twenty eight question, twenty eight number का क्वेश्चन है, प्राथमिक रंग कितने होते हैं? तो सबसे पहले देखिए, प्राथमिक जो कलर होते हैं वो ऐसे कलर होते हैं जो अन्य रंगों के मिश्रण से नहीं बनाए जा सकते। तो इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा option B, sorry option A, तीन जो है वो तीन होते हैं। कौन कौन से? लाल, नीला और हरा। ठीक है, अगर पदार्थ के मूल रंग पूछा जाए तो पदार्थ के मूल रंग होते हैं नीला, पीला और लाल।
और यहाँ पर अगर ऑफसेट कलर प्रिंटिंग की, ऑफसेट प्रिंटिंग जो होती है उसके कलर पूछा जाए तो ये चार प्रकार के कलर होते हैं, शान, मेजेंटा, येलो और ब्लैक। कई बार इनका क्रम पूछा जाता है। कई क्वेश्चन पेपर मैंने देखा है कि यह इसका जो ऑफसेट प्रिंटिंग है इसके कलर का जो है वो क्रम पूछा जाता है, तो शान, मेजेंटा, येलो और ब्लैक, ये इसका क्रम होता है। तो आइए जो एक्स्ट्रा पॉइंट है आप इन्हें ज़रूर ध्यान रखिएगा, इनसे भी कोई ना कोई क्वेश्चन ज़रूर पूछे जाते हैं। उसके बाद नेक्स्ट है, बैंगनी रंग हमें कैसा प्रभाव देता है? तो जो बैंगनी रंग है वो हमें राजसी प्रभाव देता है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। जो बैंगनी रंग है वो वीरता, शान शौकत और श्रेष्ठता का प्रतीक है। तो ये दोनों ही बातें कि कैसा प्रभाव देता है और किसका आ, किसका जो है वो प्रतीक है। तो ये वीरता, शान शौकत और श्रेष्ठता का प्रतीक है। उसके बाद नेक्स्ट है, चित्रित ग्रंथ अय्यार दानिश किस प्राचीन भारतीय साहित्य पर आधारित है? तो ये पंचतंत्र का फारसी अनुवाद है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट है थर्टी वन, किस भारतीय कलाकार ने भारतीय विषयों पर यूरोपीय शैली में चित्र बनाए? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा राजा रवि वर्मा। तो राजा रवि वर्मा थे, मिनट, राजा रवि वर्मा जो थे उन्होंने सबसे पहले जो जो राजा रवि वर्मा थे उन्होंने भारतीय विषयों पर यूरोपीय शैली में चित्र बनाए। ये जो चित्र बनाते थे उनका विषय पौराणिक होता था। उसके बाद नेक्स्ट है थर्टी टू, वर्ष 1884 में अट्ठारह सौ चौरासी में सर्वप्रथम मद्रास कला विद्यालय के प्राचार्य कौन बने थे? तो ये बने थे ई वी हेवेल। ये हेल्पर यहाँ पर थोड़ा ये रहा, सॉरी, ई वी हेवेल। तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इन्होंने जो है वो सबसे पहले अध्यापक, इन्होंने अध्यापक के रूप में अपना कार्य शुरू किया था और उसके बाद में ये कला समीक्षक बने थे। इनका फेमस जो ग्रंथ है, सबसे प्रसिद्ध जो ग्रंथ है वो है भारतीय चित्रकला व मूर्तिकला। उसके बाद नेक्स्ट है थर्टी थ्री, कला दमित वास दमित भावनाओं का परिणाम है, यह किसने कहा था? तो यह कहा था फ्रायड ने। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं।